हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल PU Kitchen में। तो आज मैं बनाऊंगी मार्केट जैसा aloo patties, जो कि एकदम लेयर वाला और क्रिस्पी बनके तैयार होगा। आप इसको अपने घर पे झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलते हैं इस aloo patties को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं बारीक कटी हुई हरी धनिया ले ली हूँ और बारीक कटा हुआ तीन से चार हरा मिर्च और एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक और चार मीडियम साइज़ की उबली हुई आलू ले ली हूँ। तो इसके छिलके मैं निकाल दी हूँ और यहाँ पर मैं आधी कटोरी फ्रोज़न मटर ले ली हूँ। आप चाहे तो फ्रेश मटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कढ़ाई ले ली हूँ। कढ़ाई में मैं दो चम्मच सरसों का तेल डाल रही हूँ। तो तेल को हमें गर्म कर लेना अच्छे से। तो तेल गर्म हो गया। अब इसमें मैं एक चम्मच जीरा डाल दी हूँ। जीरे को हमें अच्छे से पका लेना है। अब इसमें मैं बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दी और ग्रेट किया हुआ अदरक। तो इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से पका लेना है। तो आलू को मैं अच्छे से फोड़ लूँगी। तो आलू को हमें मैश एकदम से नहीं करना है, हमें इसके थोड़े बड़े ही टुकड़े करने हैं। तो अब इसमें मैं मटर को डाल दूँगी। इसको हमें एक मिनट तक ऐसे मिक्स करते रहना है। अब इसमें मैं उबली हुई आलू डाल दूँगी। तो हमें आलू को अच्छे से इसमें फोड़ लेना है, मैश कर लेना है और इसको पका लेना है थोड़ी देर। अब इसमें मैं कुछ मसाले ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच चाट मसाला पाउडर। आप चाहे तो इसकी जगह अमचूर पाउडर भी ले सकते हैं और आधा चम्मच गरम मसाला और स्वाद के अनुसार नमक डाल दी हूँ। तो इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हमें इसको कंटिन्यू चलाते रहना है और मीडियम फ्लेम पे इसको हमें पकाते रहना है। और ये हमारी आलू एकदम चटपटी बनके तैयार भी हो जाएगी। अब इसमें मैं बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल दूंगी। धनिया को भी हमें अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है और इसके बाद हमें गैस को ऑफ कर देना है। अब इस आलू मसाला को मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो ये हमारा आलू मसाला बनके तैयार है।
तो यहाँ पर मैं मैदा लगा लूँगी। तो मैदा यहाँ पर मैं एक कटोरे में एक कटोरी मैदा ले ली हूँ और इसमें मैं आधा चम्मच अजवाइन क्रश करके डाल दी हूँ और थोड़ा सा मैं स्वाद के अनुसार इसमें मैं नमक डाल दी हूँ। अब इसमें मैं दो चम्मच घी डाल दे रही हूँ ताकि हमारा आलू पेटीज एकदम क्रिस्पी बने। तो हमें घी को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करूँगी। तो हमें इस डो को न ज़्यादा हार्ड रखना और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट करना है। तो ये हमारा डो बन के तैयार है। इसको मैं 10 से 12 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख दूँगी ताकि ये अच्छे से फूल जाए और ये सॉफ्ट भी हो जाए। तो यहाँ पर मैं एक कटोरी में डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लावर ले रही हूँ और इसमें मैं दो चम्मच घी डाल दे रही हूँ। तो इसकी मैं स्लरी बना लूँगी। तो हमें इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा स्लरी बन के तैयार है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा मैदा भी अच्छे से फूल गया है और सॉफ्ट भी हो गया है। तो इसको हमें थोड़ा और मसल लेना है। तो इस तरह हमें इसको बना लेना है। तो इसको मैं रोल कर ली हूँ। अब इसको मैं चाकू से छोटे छोटे पीसों में कट करूँगी। तो यहाँ पर मैं एक पीस को इस तरह से अच्छे से प्रेस कर ले रही हूँ हाथों से दबा के। अब इसमें मैं सूखा आटा लगा के इसको मैं बेल लूँगी। तो इसे हमें लंबे शेप में बेलना है। तो इसको मैं बेल ली हूँ। तो अब इसके ऊपर मैं स्लरी लगाऊँगी। तो हमें इस सीट पे स्लरी को लगा देना अच्छे से। तो अब इसको मैं फोल्ड करूँगी। तो हमें इसको दोनों साइड से फोल्ड करना है। तो हमें इस तरह से इसको फोल्ड कर लेना है।
तो इसको मैं फोल्ड कर ली हूँ। तो अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सूखा मैदा लगाऊंगी और इसको मैं दोबारा से बेल लूँगी। तो हमें इस तरह से इसको बेल लेना है। इसके ऊपर भी हमें स्लरी को लगा देना है। तो हमें इस तरह से इसको रोल करते जाना है। तो हमें इस तरह इसको रोल कर लेना है। तो अब इसको मैं दो पीसों में कट करूंगी। अब इसको मैं हाथों से प्रेस कर दूंगी। अब इसमें मैं सूखा आटा लगा के इसको मैं बेल लूँगी। तो हमें इसको गोल शेप में बेलना है। तो इसको मैं बेल ली हूँ। तो हमें इसके चारों तरफ से इस तरह से कट करके निकाल देना है। तो हमें इसको चौकोर पीस में काट के तैयार कर लेना है। तो अब इसके ऊपर मैं ये आलू मसाला रखूँगी। तो आलू मसाला को हमें इस तरह से सीट पे रख देना है। तो अब इसके चारों तरफ मैं थोड़ा पानी लगा दूंगी ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। तो इसको मैं एक कोने से उठाऊंगी और इस तरह से इसको मैं फोल्ड कर दूंगी और इसको मैं अच्छे से चिपका दूंगी ताकि ये आलू मसाला बाहर ना निकले। तो इस तरह हमें इसको बना लेना है। तो इसी तरह से मैं सारे पीस को बना के तैयार कर लूँगी। तो अब इसको मैं फ्राई करूँगी। तो यहाँ पर मैं मीडियम फ्लेम पे तेल को गरम कर ली हूँ। हमें गैस को एकदम लो मीडियम फ्लेम पे रखना है। तो हमें इसको एकदम धीमी आंच पे पकाना है। धीमी आंच पे पकाने से ये हमारा आलू पेटीज एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो हमें इसको धीमी आंच पे ही फ्राई करना है। तो इस तरह से हमें तेल को इस patties के ऊपर डालते जाना है।
तो आप भी इस तरह से aloo patties अपने घर पे बना सकते हैं और जब भी आपके घर मेहमान आए तब भी इस aloo patties को बना सकते हैं। तो अब इसको मैं पलट दूंगी और दूसरी तरफ भी फ्राई होने दूंगी। तो हमें इसको उलट पलट के फ्राई करना है। तो हमें इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करते रहना है। तो आप देख सकते हैं ये गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब इसको मैं निकाल लूँगी और ये फ्राई भी हो गए हैं। तो आप देख सकते हैं ये लेयर वाली क्रंची aloo patties बनके तैयार है। तो ये फ्राई हो गए, अब इसको मैं प्लेट में निकाल लूँगी। तो इसी तरह से मैं सारे aloo patties को बना के तैयार कर ली हूँ। तो आप देख सकते हैं ये हमारी लेयर वाली aloo patties एकदम क्रिस्पी बनके तैयार है और आप भी इस तरह से aloo patties बना सकते हैं। और हमारी वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।